नमस्कार वेबदुने नियूस में आपका स्वागत है और नजर डाल दे है अचकी प्रमुक ख़बरों पर मोदी ने कहा कि आतंगवाद की खिलाफ सराने नहीं निभाई जिम्मेदारी आतंगवाद से निपटने में वैश्विक स्थार पर सयुकत प्रयास की कमी पर निराशा व्यक्त करते हुए प्रधान मंतरी नरिन मोदी ने कहा कि सर्युकत रष्ट जैसे अंतराश्टिय संगठन ने आतंगवाद के खिलाफ लडाई में अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाई बुसर इसमें भारतिय समुदाये को संबोधित करते हुए मोधी ने कहा कि सयुगतराश्ट्र ने आतंगवात के खात्मे के परती अपने जिम्मेदारी पूरी नहीं की और नहीं उसने अब तक कोई उचित हल बताया है उन्हें ने कहा कि भारत ने पिछले 40 साल से आतंगवात को जहला है लेकिन जब तक अमेरिका पर हमला नहीं हुआ तब तक पूरी दुनिया में कहा जाता रहा कि भारत कानून व्यवस्था की समस्य से जूज रहा है बारत ने कभी आतंगवात के सामने घुटने नहीं टिके ट्रॉम्प के अनुसार अवेद गर्बपात के लिए महिलाओं को सजा मिले अमेरिकी रैश्टपती पत की उमीदवारी के लिए रीपब्लिकन पार्टी की तरफ से आगे चल रहे है ट्रॉम्प ने एक बार फिर विवादित बयान देते हुए कहा कि गैर कानुनी रूप से गर्बपात कराने वाली महिलाओं को दंडित किया जाना चाहिए ट्रॉंप ने एक साक्षातकार में कहा कि गैर कानूनी रूप से गर्बपात कराने वाली महिलाओं के लिए सजा का प्रावधान होना चाहिए साक्षातकरता के द्वारा पुछे जाने पर कि किस तरह की सजा होनी चाहिए ट्रंप ने कहा कि मैंने अभी इस बारे में कोई विचार नहीं किया कि किस तरह की सजा दी जानी चाहिए उत्राखंड में शक्ति परिक्षन पर लगी रोक उत्राखंड उच्छ नहायले की खंडपीट ने राजविदान सभावे आज होने वाले शक्ति परिक्षन पर 7 अपरिल तक के लिए रोक लगा दी दरसल एकल नहायधिश यूसी ध्यानी ने सदन में गुर्वार को शक्ति परिक्षन कराने का आदेश दिया था जिसे चुनोती दी गई थी मुक्य नहायधिश नहायमूर्ती के जोसर की अध्यक्षटावाली दो नहायधिशों की खंडपीट में राज्य में राष्टपती शाचन लगाये जाने को निर्वतमान मुक्य मंतरी हरिश रावत की एक रेटी आचिका में चुनोती दिये जाने की मामले की अंतिम रूप से सुनवाई 6 अप्रेल के लिए निर्धारित की है अटार्नी जनरल मुकल रोहतगी ने केंदर के ओर से पेश होती हुए कहां कि अदालते राष्टपती शाचन की घोष्टा में दखल अंदाजी नहीं कर सकती इसके बाद खंडपीट का यहां आदेश आया